महिलाओं के अधिकार के टॉपिक में आपका पुनः स्वागत करता हूं। हमारा मूल बिंदु जो था महिला और बाल अपराध, जो Rajasthan पुलिस कांस्टेबल परीक्षा में 10 नंबर का है और ये भारत की कई ऐसी परीक्षाएं हैं जिसके अंदर ये पूछा जाता है और ये केवल राजस्थान ही नहीं, उत्तर प्रदेश, यूके, बिहार, कई ऐसे स्टेट में अलग अलग एग्जाम है जिसके अंदर ये प्रश्न पूछे जाते हैं। साथियों, आज का बिंदु, आज छह नंबर क्लास आप देख रहे हैं, पांच क्लास इससे पहले आपकी लग चुकी है, इसकी प्लेलिस्ट आपके लिए बन चुकी है और हमारे इन सब टॉपिक के लिए यदि आप PDF प्राप्त करना चाहते हैं, या तो आप टेलीग्राम ग्रुप से जुड़े जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन में है, या फिर आप जो कोने में व्हाट्सएप नंबर है इस पे आप संपर्क कर सकते हैं, इससे आपको इसकी PDF प्रॉपर मिल जाएगी। साथियों, आज का कानून बहुत इंपॉर्टेंट है। साथियों, कमेंट जरूर किया करो। अच्छा, यदि आप वास्तव में सच्चे दिल से राजस्थान पुलिस की तैयारी कर रहे हो तो राजस्थान पुलिस जिंदाबाद एक कमेंट तो पक्का होना चाहिए। विधि में यानी कानून में महिलाओं की सुरक्षा, कहां कहां पर महिलाओं को सेफ्टी मिली हुई है, महिलाओं की सुरक्षा के ऊपर साथियों यहां पर बातें चलेगी। चलो देखते हैं, टू द पॉइंट बात करता हूं। देखो जरा मैं फटाफट से देखो क्या क्या है। दंडिक विधि यानी कि दंड जहां पर दिया जाए कानून में महिलाओं की सुरक्षा, क्या क्या महिलाओं को सुरक्षा है और महिलाओं की सुरक्षा को लेकर क्या क्या ऐसे प्रावधान वगैरह किए हुए हैं, वही बात हम आज के सेशन के अंदर देखने वाले हैं। देखिए, बड़े बड़ी जो पॉइंट्स आपके बन के आते हैं वो ये है, जैसे दहेज के अत्याचार से महिला की सुरक्षा का उपाय, यानी महिला पर दहेज के लेकर कोई भी अत्याचार किया जाता है। वैसे तो दहेज का कानून में तलाक वाला जो प्रोग्राम बताया था उसमें मैंने बता दिया था, लेकिन फिर भी दहेज के अत्याचार से संबंधित कानून अलग से और बात करेंगे। दहेज के लिए किसी महिला को तंग करने पर या जलाने वाले अपराधियों के विरुद्ध विशेष कानूनी उपबंध क्या क्या है वो हम देखेंगे। महिला के प्रति बलात्कार, अपहरण और इनसे संबंधित अपराधों से कानूनी सुरक्षा की हम लोग बात करेंगे। और न्यायालय की कार्यवाही में स्त्री के लिए विशेष व्यवस्था क्या है कि कोर्ट में यदि महिला को पेश करना हो कितने टाइम के बाद किया जाए, कौन साथ होगा, वगैरह वगैरह सारी बातें। अपहरण अपराध में महिलाओं की सुरक्षा किस प्रकार से है, वेश्यावृत्ति से महिलाओं की कानूनी रक्षा किस प्रकार से होती है, और वेश्यावृत्ति वाली जो महिलाएं हैं इस पर रोकथाम कैसे लगाई जाए, ये कानून कब पारित हुआ, दो बातें बनेगी। पुलिस से संबंधित महिलाओं के अधिकार क्या क्या है, यानी आप महिला हैं और महिला पर क्या अधिकार, यदि महिला कोई क्राइम भी कर देती है तो पुलिस को कैसा उसके साथ बर्ताव करना चाहिए और क्या उसकी चेकिंग हो सकती है, कितने टाइम तक उसको जेल में रखा जा सकता है, क्या लेडीज पुलिस चाहिए क्या जेंट्स पुलिस चाहिए।
मजिस्ट्रेट की जरूरत कहाँ पड़ेगी, पूरी बातें इसके अंदर हम लोग सब देखने वाले। तो आप सभी विद्यार्थी जल्दी से कमेंट बॉक्स में कमेंट जरूर करना। क्लास आपको पसंद आ रही है साथियों, मुझे पूरा विश्वास है। आप पीछे पहले पांच क्लास प्रॉपर आ चुकी है, आपको मैंने बता दिया है, पांच क्लास पूरी प्रॉपर आप देखें, पांचों क्लासें साथियों कवर करें। पंद्रह लगभग क्लास दूंगा, पंद्रह क्लास के अंदर आपके दस नंबर पक्के हो जाएंगे, बता दिया आपको, दस नंबर पक्के कर लो, पक्के एकदम। दंडिक विधि में महिलाओं की सुरक्षा आप देख रहे हैं, और ये सारे जितने भी आप देख रहे हो, ये सारे के सारे जो कानून और जो नियम है सुरक्षा के, ये सारे इसके अंतर्गत रखे जाएंगे। सबसे पहले हम बात करेंगे दहेज के अत्याचार से महिला की सुरक्षा का उपाय क्या है। चलो देखो, <clears throat> सबसे पहले दहेज के अत्याचार से महिला की सुरक्षा का उपाय। सबसे पहली बात आपसे पूछेंगे अधिनियम। बस ये बीस एक अधिनियम बनेंगे बड़े बड़े, इन बीस अधिनियम को अगली क्लास के अंदर लेकर आ रहा हूं। जितने भी अधिनियम बनने वाले हैं, सिविल अधिकार पूरे हो गए हैं आपके मोटा मोटी, और अब ये चल रहे हैं। दहेज प्रतिबंध अधिनियम उन्नीस सौ इकसठ, दहेज मांगना या दहेज लेना या देने में सहायता करने वाला प्रत्येक व्यक्ति इस अधिनियम में पांच साल की कारावास और जुर्माने से दंडित किया जा सकता है। ओ, एक बात आपको बता दूं, दहेज भीख मांगने की एक सामाजिक प्रथा है। जी हां, मैं तो कहता हूं दहेज मांगने वालों को अपने माथे पर साफ साफ लिखाना चाहिए, हम बहुत बड़े महासामाजिक भिखारी हैं। और आपको बता दूं, दहेज मांगना एक सामाजिक प्रथा है भीख मांगने की। अब देखो आप एक गजब की बात, दहेज वाले रूल के अंदर दहेज डायरेक्ट नहीं दे सकते आप, लेकिन उपहार का नाम करके कुछ भी दे सकते हैं। उपहार के नाम में आप सोने के बर्तन दे सकते हैं, उपहार के नाम के अंदर आप लोग गाड़ी दे सकते हैं, जो जी करे वो दिया जा सकता है, उपहार के नाम पे कुछ भी दिया जा सकता है। लेकिन मैं आपको बता दूं, डायरेक्ट या कौन केस को थे कि या गाड़ी में दहेज में दे रहा नहीं कह सकते, या कौन केस को थे ओ बेड में दहेज में दे रहा, कोनी देश को थे, कोनी देश को। आपन कोई भी आइटम यदि देनो है तो थे उपहार करके दे सको, डायरेक्ट दहेज को नाम करके देशो तो थारो काम खराब हो जासी, थारो जाबतो हो जासी। पांच साल तक थे चक्की पिसिंग पिसिंग, आजकल चक्की वालो जमानो कर रहे हो ना, बाटा फोड़वा काम रहे हो, आजकल बैठा रहो माछर खासी और खाज करता रहियो और बैठा रहियो, एक ही काम।
दहेज के लिए तंग करने या जलाने वाले अपराधियों के विरुद्ध विशेष कानूनी उपबंध क्या क्या है? देखिए, इसके लिए हमारी भारतीय दंड संहिता की धारा चार सौ अट्ठानवे क के अंदर उल्लेख है, दो धाराएं इसके अंदर आएगी। या तो लुगाई का आदमी या लुगाई के रिश्तेदार, सासू, ससुरा, देवर, जेठ, जेठानी, ननद या कोई भी एक्स वाई जेड, पति या रिश्तेदार, रिश्तेदार मतलब ससुराल पक्ष वाले, पति या रिश्तेदार उसके साथ क्रूर व्यवहार करे, गंदा व्यवहार करे, गाली गलोच करे, माँ बाप की गाल देवे, गंदी गंदी गाल दे, तेरे में तो लक्षण ही को नहीं, चुड़ैल, डाकन, डायन, इस तरह गंदे गंदे शब्द बोले, तो भी ये क्रूर व्यवहार में आते हैं। अर्थात उसे मारे, सताएं, ऐसे सताने से औरत की शारीरिक या मानसिक स्वास्थ्य को गंभीर खतरा हो, ऐसे व्यवहार करे जिससे औरत आत्महत्या करने को मजबूर हो जाए, तो साथियों ये अपराध की श्रेणी में आएगा। और यहां पर जो कानून लगेगा वो कानून यहां पर आपका भारतीय दंड संहिता की धारा के तहत चार सौ अठानवे क के तहत, इसी धारा के तहत महिला थाने जाकर इनकी रिपोर्ट लगा सकती है। यानी एक महिला दहेज के लिए उसको सताया जाए तो रिपोर्ट दर्ज करा सकती है। इस बात का उल्लेख भी किस धारा में है? चार सौ अट्ठानवे क के अंदर है। ठीक है, अगली धारा अपनी देखो बड़ी इंपॉर्टेंट है, भारतीय दंड संहिता की धारा तीन सौ चार ख। महिला के साथ दहेज के लिए ऐसा क्रूर व्यवहार होता है, शादी के सात साल के अंदर किसी गैर प्राकृतिक कारण से महिला की मृत्यु हो जाती है तो उसके पति या अन्य ससुराल वालों को उसकी मृत्यु के लिए दोषी ठहराया जा सकता है। सारी जिंदगी जेल में रहना पड़ेगा भाई। भारतीय साक्ष्य अधिनियम अठारह सौ बहत्तर की धारा एक सौ चौदह ख के अंतर्गत यह उपबंध किया गया है। यानी वो सात साल को जो रूल है नहीं, या सात साल वाली जो प्रथा है, इसका उपबंध कहां किया गया है यह भी आपसे पूछा जा सकता है डायरेक्ट। देखिए, दहेज से जुड़े दो धाराएं कौन सी कौन सी हैं? एक तो भारतीय दंड संहिता तीन सौ चार ख है और एक आपकी चार सौ अट्ठानवे जो पहले आपको बता कर गया हूं चार सौ अट्ठानवे क है। ये दो धाराएं आपके दहेज से संबंधित है। और दूसरा जो तीन सौ चार ख का उपबंध है वो भारतीय साक्ष्य, साक्ष्य अधिनियम को मतलब प्रूफ हुआ है। भी देखो कोई महिला होती है, <clears throat> थोड़ा स्वास्थ्य ठीक नहीं आज मेरे को लग रहा है, <clears throat> कोई महिला प्रूफ देना बहुत जरूरी है, उसको साक्ष्य मतलब प्रूफ देना बहुत जरूरी है। यदि उसके साथ में अब मान लो कोई झूठी कोई हुए, मान लो कोई बीननी कोई छंटड़ी कोई बीननी कोई बम को गोलवा जाए जना तो नुकसान की बात हो जाए। अब कोई बीननी यदि कोई आरोप लगा रही है या मान लो उसके साथ कुछ हुआ है, कोई प्राकृतिक घटना हुई, कोई मान लो कोई बाल बूल पकड़ के खींचातानी हुई है, कोई चोट चाट मारी है, कोई थापा मुक्की हुई है, तो कोई चोट का निशान, कोई नील नाल कहीं पड़ी तो होगी। साक्ष्य होना बहुत जरूरी है। नहीं जो कई लुगाइयाँ ऐसी हुए झूठी जार थाना में रिपोर्ट दर्ज करार सासू साफ सुसरा को जाप तो करवा दे, ऐसा नुकसान हो जाए। तो आ भी तो बहुत विशेष बात है। आपने भारतीय साक्ष्य अधिनियम अठारह सौ बहत्तर की धारा एक सौ चौदह ख के अंतर्गत यह उपबंध है। मात्रा ये एक लगा। चलो अगलो कानून, महिला के प्रति बलात्कार और अपहरण से संबंधित अपराधों से कानूनी सुरक्षा। भाई वो कानून बहुत खतरनाक है, इस कानून को आपको गहराई से समझना पड़ेगा। भाई देखो इसके कई अलग-अलग टाइप आपके सामने आएंगे, टाइप अलग-अलग टाइप से मैं इसको समझाऊंगा। इसके अंदर जो रेडेड कलर के अंदर जो बात है इसके पॉइंट्स है, और राजस्थान पुलिस के पेपर के अंदर ये पॉइंट्स मैंने एग्जाम के हिसाब से कवर ज्यादा करने की कोशिश की है। हाँ, भगवान न करे इतनी बुरी किसी के साथ में इस प्रकार की अनैतिक घटना हो जाए, मैं ऐसी मंगल कामना करूंगा। यदि भगवान नाम की कोई वस्तु यदि इस धरती पर, इस सृष्टि पर विराज, तो मैं मंगल कामना करूंगा कि सृष्टि में किसी के साथ भी इस प्रकार की घटना न हो। और फिर भी बाय देव हो जाती है तो आपको कानून का पता होना चाहिए। मुझे थोड़ी सी इसमें ओपन लैंग्वेज का प्रयोग करना पड़ेगा। हाँ, कोई बेटी, कोई गुड़िया यदि इसको ग्रुप में बैठकर देख रही है या घर में अपने छोटे बहन भाई या किसी गार्जियन के साथ बैठकर देख रही है तो ईयरफोन का यूज जरूर करें। फिर भी मैं उचित लैंग्वेज बोलने की कोशिश करूंगा, पर इसमें कुछ शब्द ऐसे हैं थोड़ा सा हम बड़े और छोटों के बीच में पर्दा रखना पड़ता है, अपने गुरु शिष्य के बीच में तो चलेगा, ठीक। गुरु जी जब बच्चों को नहीं समझाएंगे तो कौन समझाएगा। तो ईयरफोन का यूज आप जरूर करें। अब जरा देखो पॉइंट क्या है। यदि किसी के साथ बलात्कार होता है या उस महिला का अपहरण हो जाता है तो इससे संबंधित अपराधों से कानूनी सुरक्षा। देखो सबसे पहली बात है, बलात्कार का अपराध यदि होता है तो इसके अंदर कौन सा, कौन सी धारा काम करेगी? धारा तीन सौ छिहत्तर लगी। कई बार ऐसा भी होता है भी धारा तीन सौ छिहत्तर भी षड्यंत्रकारी नीति के तहत भी लगाई जा सकती है।
देखो क्या होता है, जब बलात्कार होता है उस पे दोषी साबित हो रहा है, दोषी साबित होने के लिए जो मही-, पीड़ित महिला है उस, अच्छा ये कानून एक बात और है, पुरुषों के, के लिए नहीं है। पुरुष आ कौन के के मारो बलात्कार हो गयो, पुरुष से भी तो चार छोरियां घेर ले या चार लोग यहाँ घेर भी सके, कोई भी मतलब कोई भी घटना घटित कर दे, भलाई बिन भटकाऊं खा जाए, लेकिन फिर भी वो जार आ कौन के के जी मारो बलात्कार हो गयो, मतलब वो कोई कानूनी को बनायो इसो आपने, कानूनी को नहीं, महिला के लिए कानून बने हुए है, क्योंकि घटना ई सेक्टर में घटा जाता। बलात्कार का अपराध, इसकी, इसका उल्लेख भारतीय दंड संहिता की धारा 376 के अंदर इस, इस अपराध का उल्लेख है। यानी कोई महिला है उसको प्रूफ देना जरूरी है, मतलब यदि उसके साथ में इस प्रकार की घटना घटित हुई है तो उसको वस्त्र चेंज नहीं करना, याद रखना है, क्या वस्त्र चेंज नहीं करना, या उसके कोई चोट वगैरह के निशान है वो मतलब ट्रीटमेंट पहले नहीं लेना है। यदि आप ट्रीटमेंट तुरंत करवाना जरूरी है तो डॉक्टर की रिपोर्ट अवश्य तैयार रखें। नहाना नहीं है, तुरंत नहाना नहीं है। कोशिश करें यदि कपड़े फटे नहीं हैं तो कपड़े भी साथ में रखे जाएं। भाई मैं कह रहा हूं आप कोई इसको दरवे में न ले, क्योंकि ये बताना तो पड़ेगा भाई यार, कानून है तो बताना तो पड़ेगा ही। चलो ठीक है, ये कानून घटित हो गया, सीधी सीधी बात है। बलात्कार का अपराध हो, भारतीय दंड संहिता की कौन सी धारा में तीन सौ कई बोलते हैं तीन सौ छिहत्तर लाख गिर फलानी लाख गया, तीन सौ छिहत्तर यही बात बलात्कार की धारा आया। साबित करने खतरा अपन चार प्रूफ की जरूरत है। व्यापा आगा दोबारा और राशि। पति पत्नी के संभोग को कब बलात्कार कहा जा सकता है? कई बार आ भी हुआ है। वैसे तो पति और पत्नी के अंदर संभोग क्रिया ये एक सामाजिक रूप से जायज है, लेकिन कई बार क्या होता है कि जैसे मान लो बाल विवाह हो गया, या मान लो कई बार आजकल तो चलो फिर भी कानूनी अपराध तो है, फिर भी मान लो कई बार यह हो जाता है कि पंद्रह साल की बीननी जाके दे दी, तो आप उस महिला के साथ जबरदस्ती या उस बच्चे के साथ जबरदस्ती पुरुष नहीं कर सकता। यदि पंद्रह साल तक की, अ, कम उम्र की बच्ची है और उस बच्ची के साथ में जबरदस्ती की जा रही है तो पति द्वारा उस बच्ची का या उस महिला का बलात्कार माना जाएगा। और आफ्टर एटीन भी चाहे चालीस साल की लुगाई हो थारे भले, चाहे दो टाबरा की माँ हो, थे फिर भी भी सागे जबरदस्ती को नहीं कर सको। कानून है आप भी सागे जबरदस्ती को नहीं करी जा सके, कानून है, तो ध्यान रखना पड़ेगा। उम्र कैद है भाई, सीधी डायरेक्ट उम्र कैद है इसके अंदर भी, उम्र कैद। अरे बहुत काम के कानून, जरा ध्यान दो। पति पत्नी के संभोग को कब बलात्कार कहा जाएगा? जब पंद्रह साल की उम्र से कम हो और जबरदस्ती की जाए। और मतलब आप पंद्रह को नहीं चालीस की उम्र नहीं, लेकिन फिर भी उसकी परमिशन तो बहुत जरूरी है, बिना परमिशन ना गलत काम। आगे देखो, बलात्कार होने पर महिला को क्या करना चाहिए? वही बात है, एक नंबर पॉइंट तीन नंबर में दोबारा कन्वर्ट होके आ रहा है। डॉक्टरी जांच होने तक वह अपने पहने हुए कपड़ों को न धोए। कई थन में आ देखो, इस घटना की जानकारी अपने परिवार वालों को बतानी चाहिए और पुलिस में इसकी रिपोर्ट करवानी चाहिए। तीन आपके लीगल फैक्ट है, कानूनी तरीके से देखा जाए तो बलात्कार यदि किसी महिला का होता है उसे क्या करना चाहिए। सबसे पहले तीन बातें हैं, ठीक है। मेडिकल रिपोर्ट फोटोकॉपी उसकी जरूरी होती है। बलात्कार अपराध में पुलिस का दायित्व क्या होता है? पुलिस की बहुत बड़ी जिम्मेदारी होती है भाई, आराम से बात करनी चाहिए, जो पीड़ित है पेशेंट है उसकी बात समझनी चाहिए। यदि बहुत ज़्यादा गंभीर मामला है तो पुलिस की कम, पुलिस को कंप्लेन करने पर पुलिस को उसके घर जाकर बात सुननी चाहिए। ऐसे बहुत सारे कानून हैं। यदि पुलिस अधिकारी नहीं सुनता है तो वो पुलिस उप निरीक्षक के पास जा सकती है, यदि वो भी नहीं सुनते हैं तो वो विधायक के पास जा सकते हैं, वो भी नहीं सुनते हैं तो डायरेक्ट सीएम तक जाने का अधिकार इस पीड़ित को होता है। अब सुनो जरा आपने क्या कह रहा है ये कानून, देखो लिखित रूप से अधिकारी का यह कर्तव्य है, यानी पुलिस अधिकारी की बात कर रहा है, अधिकारी मतलब ये पुलिस अधिकारी की बात कर रहा है। <clears throat> पुलिस अधिकारी का यह कर्तव्य है कि बलात्कार की घटना को वह गंभीरता से ले और इसकी रिपोर्ट तुरंत रूप से लिख दे और कार्रवाई स्टार्ट कर दे। पुलिस स्टेशन का अधिकारी स्त्री की रिपोर्ट लिखने से इनकार करता है तो पुलिस अधीक्षक को लिखित शिकायत करो, थार लो भाई ओ दरोगो थारो अधीक्षक रिपोर्ट कौन लिख रही है, जाप तो कर दो साहब। यानी पुलिस वाला भी आपके साथ में इस तरह से घटना करता है या मान लो आपकी सुनवाई नहीं करता है, उसको भी दंडित किया जा सकता है, यह भी कानून है। सुनो आ गए, यदि बलात्कार करने वाला पुरुष प्रभावशाली है, बलशाली है, कोई गुंडो है आपके छंटेड़ो आदमी है, मान लो कहते मैं विधायक को, मेरे काको लगा विधायक और मैं कर दी तो कर दियो, थार साथ यान को काम कर दियो, तो अठे भी काम चाल सके। देखो जरा और भी के, के रूल है। यदि बलात्कार करने वाला पुरुष प्रभावशाली है, बलशाली है और पुलिस उस स्थानीय मजिस्ट्रेट स्त्री की रिपोर्ट लिखने से इनकार कर दे तो उस स्थिति में राज्य के मुख्यमंत्री, पुलिस महानिरीक्षक स्टेट लेवल पे, स्थानीय विधायक या जिला अधिकारी को भी लिखित रिपोर्ट दी जा सकती है। यानी हर दरवाजा खुला है भाई इस पीड़ित का, पीड़िता के लिए होना भी चाहिए।
मैं तो चाहूँ कि ऐसी घटना पे तो पूर्ण रूप से लगाम होना चाहिए, कानून होना चाहिए। ये सऊदी अरब वाला भाई साहब, यदि कोई पुरुष इस प्रकार की घटना घटित करता है तो बांगा कुछ मत करो, बांग गलम फंदो गाल के डायरेक्ट जैसी भी उठाओ या जैसे भी उठा के चौराहे के बीच में खड़े करो, फिर लेवे एक के फोर्टी सेवन और एक के फोर्टी सेवन लेके उसको डिशुम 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 गोलियां मार दो, फटाफट खत्म। सार्वजनिक रूप से चौराहे के बीच में खत्म ही कर दो, तब ये क्राइम रुक सकता है, मुझे लगता है। वैसे तो देखो कानूनी, कानून ज़्यादा बड़ा है, कानून के अवहेलना अपना नहीं करेंगे और अपने, अपनी इतनी क्षमता भी नहीं है कानून को अपने काट सके। यदि कोई पुलिस अधिकारी परेशान करता है तो उचित व्यवहार नहीं करता है, पुलिसकर्मी को दंडित किया जा सकता है, इसकी रिपोर्ट भी उप निरीक्षक कर सकते हैं। न्यायालय की कार्यवाही में स्त्री की विशेष व्यवस्था है, बिल्कुल है, बहुत तगड़ी व्यवस्था है स्त्रियों की। तो क्या व्यवस्था है स्त्रियों की, जरा हम देखते हैं कि स्त्रियों के लिए क्या-क्या व्यवस्था हमारे यहाँ पर रखी गई है, जरा देखो। स्त्री का बलात्कार होता है, उसकी मानसिक स्थिति पर बुरा, अ, प्रभाव पड़ा है, घबराई हुई होती है, इसलिए उसमें न्यायालय को विशेष सावधानी बरतनी चाहिए। भाई देखो कई बार ये होता है कि उसको कटघरे में लेकर आओ, स्थिति बहुत गंभीर है, शारीरिक पीड़ा है, चलने लायक वो नहीं है, तो जबरदस्ती नहीं कर सकती। वहां पर दो कांस्टेबल, लेडी कांस्टेबल उसको साथ में उसको उठा के ला सकते हैं, या मतलब पूरी डॉक्टरी टीम उसके साथ है तो भी संभव है। मतलब पूरी सुविधा देना, ये कोर्ट इस बात को वेरीफाई करता है और इसको अलाउ करता है कि इस महिला को पूरी सुविधाएं दी जाए, पूरी पूरी सुविधाएं दी जाए। यदि महिला बहुत ज़्यादा गंभीर दिक्कत चल रही है तो कोर्ट की डेट भी आगे बढ़ाई जा सकती है, तारीख आगे बढ़ाई जा सकती है, मामले की जो जांच है वो महिला के घर तक आकर भी ली जा सकती है। बलात्कार करने वाले को सात साल से दस साल तक या उम्र कैद भी की जा सकती है। वो मामले की जांच के आधार पर पता चले कि मामला कितना गंभीर था, गंभीरता काफी बड़ी है तो उम्र कैद है, सामान्य स्तर पर है ठीक है, चलो वो अपनी गलती स्वीकार भी कर रहा है तो दस एक साल से काम चल सकता है। अपहरण अपराध में महिलाओं की सुरक्षा क्या है? बहुत तगड़ी सुविधा है। देखो जरा क्या क्या है, जिसकी आयु अठारह साल से कम है संरक्षण का अधिकार उसके माँ बाप का है, होना चाहिए भाई। जब टाबर ने ते पैदा कर रहा हो तो संभालने की जिम्मेदारी थारी ही होगी, जाहिर सी बात है, माँ बाप ने पैदा किया तो भी संभालने की जिम्मेदारी तो बनेगी। और टीनेज की तो एज ही बच्चों की ऐसी होती है, मन में तरह तरह के लड्डू फूटते हैं कि छोरा के छोरी एक डोल का ही हुआ है।
लड्डू फूटते ही होते, गलती है बच्चे करेंगे, जाहिर सी बात है, गलतियां करेंगे तो भाई साहब उन पूरों की जिम्मेदारी किसकी होनी चाहिए? माँ बाप की होती है। और माँ बाप जब पैदा किया तो भाई साहब संभालनी पड़ेगी। देखो क्या बात है इसमें, भारतीय दंड संहिता की धारा तीन सौ तिरसठ में ये जो बात है वो अपहरण या अपहरण का अपराधी है, इसको लेकर बात है। जैसे कोई इसमें देखो नॉर्मल सामान्य अपराध आता है इसके अंदर। कई बार सुना है ना अखबार में, बुला बुलाकर फुसलाकर ले गया, बुला फुसलाकर फुसलाकर फुसलाकर, बुला फुसलाकर ले गया, भगाकर ले गया। आज ही कोई सिंगर सुंगर जयपुर में बताओ ले गए भाग के बताओ कोई कौन ले गया छोरी सारी लेर भाग स्टूडेंट ही कोई एक केस ज्यादा ही आ रहा है आवाज, मास्टर स्टूडेंट ने लेर ज्यादा ही भाग रहे आजकल। भारतीय दंड संहिता की धारा तीन सौ तिरसठ अपहरण का अपराधी बुला फुसला कर ले जाए तो वह अपराध तीन सौ तिरसठ धारा के अंतर्गत रखा जाएगा। मामला गंभीर है, छोरी ने किडनैप कर ले गयो यानी अपहरण करके ले गया, उठा के पैकिंग करके ले गया, छोरी चारी को नहीं, इम छोरी पहले तो तैयार होगी, बोला हाँ चलो, कहीं जी की टॉफी देने के बहाने ले गया। नहीं ऐ तो टाबरा सा गया टॉफी टाफी देने मतलब मैं तेरे साथ शादी कर लूंगा और आपा अपना बहुत कुछ और आपा जिंदगी जियांगा और आपा तू मेरी रानी मैं तेरा राजा, तू एक बार आजार, मतलब ठीक है मैं तेरा शहजादा तू मेरी शहजादी, मोटा मोटा सपने दिखाकर छोरी आ जाए ख्वाबाग में, दो दिन बाद मामलो बिगाड़ छोड़ दे, जिंदगी ने खराब कर। भारतीय दंड संहिता की धारा तीन सौ छियासठ गंभीर अपराध आएगा, इसमें अपहरण करने जैसी स्थिति आ जाती है, इसमें बुला फुसला कर ले गया। इस ये दो कानून चलते हैं, ये याद रखना है, यहाँ पर दो धाराएं यहाँ काम करेगी आपकी। अगला जो कानून आप देख रहे हो ये भी थोड़ा तकड़ा कानून है, वेश्यावृत्ति से महिलाओं की कानूनी रक्षा, अनैतिक व्यापार निवारण अधिनियम उन्नीस सौ छप्पन। देखो पहली बात तो आई, यो जो कानून है नहीं, इन कानून में महिला ने आप परमिशन कौन दे रही कि थे वेश्यावृत्ति कर सको या अनैतिक देह व्यापार कर सको। इस कानून के अंदर रोकथाम की बात की गई है, इसमें रोकथाम की बात है कंप्लीट की, ये इसको रोका कैसे जाए, वेश्यावृत्ति को खत्म कैसे किया जाए। पहली बात तो देखो, कोई महिला अपने देह के साथ व्यापार नहीं करना चाहेगी, व्यापार करने को मजबूर करती है तो उसकी आर्थिक स्थिति, सामाजिक स्थिति, उस महिला की दुर्दशा, उस महिला की मजबूरियां। जी हाँ, यदि सरकार वास्तव में इसके ऊपर अच्छे से रिजल्ट निकालना चाहती है, जो महिलाएं इस प्रकार के कार्य करती है उनको आर्थिक रूप से संबल किया जाए, सामाजिक स्तर पर उनको मजबूती दिलाई जाए और इस तरह से मतलब इन कुरीतियों से बाहर निकाल कर ही और इस प्रकार से उनको आर्थिक स्तर पर मजबूत किया जाएगा, तब ये मामला ठीक हो जाएगा।
नए अधिनियम के अंतर्गत धारा दो में बच्चे से अभिप्राय है कि वह व्यक्ति होगा। आजकल के टाबर भी मतलब आ चीज़ ज़्यादा डूबता जा रहे हैं। वह व्यक्ति से होगा जिसकी आयु 16 साल से। कई बार क्या है कि इसमें जैसे एक तो वो अपराधी होते हैं जो इसमें इन्वॉल्व होने जाते हैं, जी हाँ कि छोरा। एक वो होता है कि कोई महिला गैंग चला रही है, मतलब कोई कोठो चला रही है, मान लो एक गांव में इस चीज कई कई जगह सुनने मिला है कि यहाँ करके एक गांव में यो ये, ये कुख्यात है, तो वो क्या करती है, एक उनकी लीडर होती है एक कोई हट्टी कट्टी, और उस वो छोरियां इकट्ठी कर करके लाती है और मतलब इस तरह से मतलब गैंग बना के काम करती होती है। तो वहाँ मान लो सोलह साल की छोरी पंद्रह साल की छोरी रख दी तो वो बच्चा की श्रेणी मासी। और मान लो बठे कोई मान लो पंद्रह साल को सोलह साल को टाबरियों को चले जाए मान लो ये टाइप में, तो वो बच्चों ही माने जाओ, वो अठारह साल तक बांगी लिंग तो मानी कौन जाए। तो पुलिस अधिकारी बिना वारंट के गिरफ्तारी कर सकती है जहां वेश्यावृत्ति कराई जाती है। मतलब पुलिस जाके डायरेक्ट बोलते हैं इसको, क्या बोलते हैं इसको, रेड पड़ गई, छापा मार दिया, यानी पुलिस डायरेक्ट जाके छापा मार सकती है। ये होटलों वगैरह पे भी हो जाता है इस तरह से, होटल वगैरह में भी छापे छुपे कई बार पड़ते होते हैं, ये अनलीगल काम होते हैं वहाँ पर होते हैं, जहाँ पर ये देह व्यापार का काम चलता है, वेश्यावृत्ति का जो काम चलता है, यहाँ पर भी इस तरह की छापामारी होती है। बड़ी तड़के तगड़े स्तर पे छापामारी होती है, बहुत तगड़े स्तर पे होती है। तो आप देख रहे हो वेश्यावृत्ति कानून। हाँ, इसके बाद आप देख रहे हो पुलिस से संबंधित महिला के अधिकार क्या है। बहुत अधिकार, बहुत तगड़ा तगड़ा। दंड प्रक्रिया संहिता उन्नीस सौ तिहत्तर क्या कहती है, कोई भी महिला को गिरफ्तार करना है ना तो उसको लेडीज कांस्टेबल या लेडीज पुलिसकर्मी ही गिरफ्तार कर सकते। कोई महिला थाने में उसको 24 घंटे अधिक समय तक रखा नहीं जा सकता, उसको मजिस्ट्रेट के पास 24 घंटे के भीतर भीतर पेश करना होगा। सामान्य मामलों में महिला ने हथकड़ी को लगाई ले जा सके, घरों थे थाने ले जाने वास्ते हथकड़ी को लगा सको, चाहे कितनी मोटी गुंडी हो भलाई बा, हथकड़ी नहीं लगा सकते आप। हाँ, बहुत तकड़ी है भाई, थाने से उसको कोर्ट ले जा रहे हैं, बीच में फरार हो उसका गुंडी तकड़ी वो होता है, हाँ उस स्थिति में आप हथकड़ी लगा सकते हो। घर से थाने ले जाने के लिए हथकड़ी लगाने का प्रावधान नहीं है। पुलिस को गिरफ्तारी के समय जोर जबरदस्ती करना ये भी गैर कानूनी है। मतलब महिला सा यहाँ कोनी जबरदस्ती आडी पटक कर मतलब बांध बूंद कर बाल पकड़ कर लाल जी कई बार देखा है आंदोलन में कई जी मार्केट रोड लाल जी मीणा जी कई पेपर लीक पर बैठा करता तो एक बे फौजी साहब हो रहा है डाके नाम को, विकास जी बैड़ा। तो अब क्या होता था, जैसे मान लो शहीद स्मारक वर्गा पे कई बार आंदोलन में बैठे होते थे, तो मेरे जैसे कई युवा बैठे होते थे, पुलिस वाले आते फटाफट बीस पच्चीस आते, मतलब आदमी आराम से जाने को तैयार है, आराम से भाई आराम से बोलो पकड़ के ले जाओ, और जाने को तैयार ही भी कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन उनके एकदम से भयंकर भगदड़ मचा देंगे, वो पुलिस वाले आगे लठ बजाएंगे, नीचे मारेंगे पकड़ के, एक हाथ पकड़ेगा, एक एक टांग पकड़ेगा, एक मतलब बाल पकड़ेगा, बिना फालतू में मतलब को सीट के ऐसे कुछ छोड़ेगा और पटकेंगे, मतलब ऐसे सीन क्रिएट होता है। इधर मीडिया वाले यूं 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 इस तरह से किरोड़ी लाल मीणा को ले जाते हुए, फलाने एक, एक मास्टर को ले जाते हुए ऐसे ऐसे दिखाएंगे। और आप जैसे कि आप लाइव तस्वीरों में देख रहे हैं कि आपके सामने देखिए धरना स्थल पर ये हुआ, तो माहौल बनाने को काम ज़्यादा हुआ है, आराम से चलने को तैयार होता है। तो आप जिस तरह से पुरुषों के साथ ये जबरदस्ती होती है, वैसे महिलाओं के साथ में जबरदस्ती नहीं कर सकते। गिरफ्तारी के समय या बाद में महिला किसी वकील को बुलाकर अपना कानूनी सहायता ले सकती है, बिल्कुल अधिकार अपनी सुरक्षा के लिए अपने जानने वाले या रिश्तेदारों को अपने साथ पुलिस स्टेशन जाने का अधिकार है, बिल्कुल है। गिरफ्तार करने पर वह पुलिस बाध्य करे कि वह 24 घंटे के अंदर अंदर कोर्ट में पेश करो मजिस्ट्रेट के सामने, बाद में मजिस्ट्रेट के कहे अनुसार ही उसको जेल में रखा जा सकता है, अन्यथा पुलिस को 24 घंटे से ज़्यादा एक महिला को जेल में रखने का अधिकार नहीं है। दो तीन प्रश्न पूछ रहा हूं, प्रत्येक विद्यार्थी को जवाब देना है, आपको बोल रहा हूं जवाब देना है। वीडियो को लाइक कर दिया करो यार, पैसा को लगा अपना, शेयर किया करो, लाइक किया करो, कमेंट किया करो, एनर्जी आवे बहुत ज़्यादा किया करो। अब धारा स्टार्ट हो जाएगी, अगली क्लास ट्रिकों पे चलेगी, यहाँ ट्रिक याद कराऊंगा आंगलियां के ऊपर धीरे धीरे मस्त तरीके से ट्रिकें चलेगी, धाराएं पढ़ाऊंगा, बहुत तगड़ी तगड़ी धाराएं आएगी आपकी, सारी कानून सिखा दूंगा एक एक सारे, देखते जाओ आप। प्रश्न देखो, एक तो ये है, उत्तर पढ़ो पूरा, उत्तर दो कमेंट बॉक्स में। प्रश्न पढ़ो पूरा, उत्तर दो कमेंट बॉक्स में। प्रश्न पढ़ो पूरा, उत्तर दो कमेंट बॉक्स में। तीन क्वेश्चन दिए हैं, तीनों प्रश्नों की क्या क्या उत्तर होंगे आप बताओगे। आज इतना ही पढ़ाऊंगा, अगली क्लास में धाराएं पढ़ेंगे बढ़िया तरीके से, ठीक। आज के लिए इतना ही, बाय, टाटा बाय।